न्यूस एटी इंडिया में हम अकेले चुनाव लड़ेंगे क्योंकि मेरा प्रस्ताव नहीं माना गया इसलिए अकेले चुनाव लड़ने का पैसला जो प्रस्ताव दिया वो सभी ठुकरा दिये गए कॉंग्रिस और लेफ्ट पर ममताव एनरजी भड़की है ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है इससे पहले भी उनकी तरफ से बात कही गई थी कि जब बैठक में कोई बात वो रखती है तो उनके प्रस्ताव को नहीं माना जाता और इससे पहले हम लगातार देख रहे थे कि अधीर रंजन जौधरी भी किस तरीके से ममताब एनरजी पर और बंगाल की प्रशाशन को लेकर लगातार सवाल उठा रहे थे ऐसे में इंडिगर्ट बंधन को ये बहुत बड़ा जटका है बश्चिम बंगाल में ममताब एनरजी ने अलान कर दिया है कि अकेले ही वो चुनाव लड़ने जा रही है क्योंकि प्रस्ताव उन्होंने रखे कोई भी प्रस्ताव उनका माना नहीं गया ये नाराज़गी है उनकी और यही वज़र है कि अब वो अकेले चुनाव लड़ने का फैसला कर चुकी है बंगाल में अकेले चुनाव लड़नेंगे प्रस्ताव नहीं माना गया इसलिए अकेले चुनाव लड़ेंगे जो प्रस्ताव दिया वो सभी ठुकरा दिये गए और बंगलाग में हम जब इंडिया का मीटिंग करते हैं इंडिया नाम हमने दिया लेकिन मेरे का दुख का बात है एक कहने का कि हम जोग मीटिंग में जाते हैं हम देखते हैं सिप ये मीटिंग को कंट्रोल करते हैं जिसको साथ 24-30 साथ हमारा जिंदगी में लड़ाई कि हमने हम उसको कोई एड़्वाइज नहीं मनेंगे हमको बहुत असनमान मिलते हैं लेकिन तब भी जतना लीडर है रिजियोनल पार पार्टी के उपर छोड़ दो जो रिजियोनल पार्टी स्ट्रोंग है और तीन सो सीट में आप एक लिए लड़ो हम मदद कर देगा हम आपका कोई शिट में हम नहीं लड़ेंगे तो देखें ये बयान आपने सुना और ममताब एनरजी ने ये बयान देकर कली साफ कर दिया था कि वो कहती है कि रिजिनल पार्टी पर भरोसा जटाय जाए क्योंकि वही पार्टी मजबूत स्थिती में है और इसी से आप लोग सबाद चुनाव जीतिएगा लेकिन लगाता जब भी मीटिंग होती थी इंडी गड़ बंदन की जब भी मीटिंग होती थी ममताब एनरजी कह रही है कि उनको डिस्रिस्पेक्ट यानि उनका सम्मान किया जाता था और नियूज एचिन इंडिया की इमारी सयोगी आशिका इसी खबर पर ज्यादर जानकारी के साथ कर दिया है कि बंगाल में एकला चलो की नीती पर ही टीमसी चलेगी उन्होंने साफ का रहूल गांदी की निया यात्रा पर्शिमंगाल में आ रही है लेकिन इंडी घड़ बंदन में होने के बावजूद टीमसी को मंताब एनरजी को कोई जानकारी इसकी नहीं दी गई है सा मंता बैनर जी कॉंग्रेस को राज्य में जो कि उनके पास पहले से थी वही दो सीटे लेकिन कॉंग्रेस इस पर मंजूर नहीं था कॉंग्रेस को ये कॉंग्रेस की तरफ से लगातार बयान आ रहे थे अदीर रंजन चौदरी के बयान आ रहे थे कि इसे लेकर के वो खुश लेकिन जिस तरीके से आलोचना की गई, 10 से 12 सीटे कॉंग्रस की ओर से मांगी गई थी, TMC की ओर से, ऐसे में इंडी अलाइंस जो है, इसमें आप TMC का रोल अप कैसे देख रही हैं। कर चुके हैं कि एसम में छोटे से चुनाओ में, जो है, कॉंग्रस का वोट परसेंटेज, TMC से कम रहता है, ऐसे में वो बंगाल में कैसे जादा सीटे मांग रहे हैं। पर TMC टी की रहेगी और सभी जो 42 सीटे हैं, उस पर TMC टाल ठोकेगी और भले ही कॉंग्रस उनके सामने हो, लेकिन बंगाल में TMC अकेले ही चलेगी। तो ये बड़ा डिवलप्मेंट है, इंडी गट बंदन में बड़ी दरार क्योंकि ममता बेनर जी वही सबसे बड़ा चेहरा इस गट बंदन का थी, जनोंने जटका दिया है, बड़ा जटका कॉंग्रस को। और अप विल्कुल को बाती है, अब विल्कुल आरा दिया है, जनोंने जायुत लिए आप भी सामने लो ओट समत्या सबसे बेनर जोड़ा जोड़ा आपकता को। झाल झाल